Hello guys, welcome back to skill India 91। आज मैं आप लोगों के साथ एक काफ़ी इंपॉर्टेंट अपडेट शेयर करने वाला हूं। अपडेट ये है कि जितने भी छात्र 2020 से 21 में स्टडी कर रहे हैं सेकेंड ईयर के, 2021 से 22 में फ़र्स्ट ईयर के या फिर 21 से 23 के सेकेंड ईयर के बच्चे, तो उन सभी के लिए एक अपडेट है। अपडेट काफ़ी इंपॉर्टेंट है। आप देख रहे हैं कि अभी मैं NCVT के एम आई एस पोर्टल पे हूँ और यहाँ पे आपको दिखा रहा हूँ न्यूज़ एंड अपडेट के सेक्शन में। यहाँ पे आप देख रहे हैं, यहाँ पे trainees verification and approved left over cases session 2020 21 22। यहाँ पे देखिए आप लोगों को एक अपडेट बताया गया है। अपडेट काफ़ी इंपॉर्टेंट है, इसलिए मैं चाहा कि आप लोगों को बता देता हूँ। तो इस अपडेट को मैं डाउनलोड करके रखा हूँ, पीडीएफ के फॉर्मेट में ये पड़ा हुआ है हमारे पास, तो अभी मैं आप लोगों को वहाँ से दिखाता हूँ। देखिए अपडेट यहाँ पे मैं आपको बताने जा रहा हूँ। देख रहे हैं ये लेटर 5 मई को जारी किया गया है, यहाँ पे डेट दिखाया गया है और ministry of skill development and entrepreneurship, directorate general of training. बार बार मैं बताता हूँ कि जो भी DGT के द्वारा जारी किया गया लेटर होता है उसके ऊपर ये ज़रूर मेंशन होता है, क्योंकि ऑथेंटिफिकेशन बताना आप लोगों को ज़रूरी होता है, क्योंकि बहुत सारे ऐसे न्यूज़ चैनल वाले हैं जो कि फेक न्यूज़ भी दे देते हैं। देखिए इसका सब्जेक्ट ये है कि जो भी ट्रेनीज पढ़ रहे हैं 2020-21 के या फिर 2020-22 के, तो यहाँ पे उन लोगों के लिए एक अपडेट है कि वो अपना प्रोफाइल अपडेट कर सकते हैं। प्रोफाइल अपडेट करने के लिए आप लोग जानते हैं कि काफ़ी पहले आप लोगों को बताया गया था कि यदि आपके प्रोफाइल में आपका कोई मिस्टेक है, फादर्स नेम, मदर्स नेम, आपका नाम या फिर फ़ोटो, तो आप उसे अपडेट कर सकते हैं। यहाँ पे देखिए बताया गया है reference to requested received from ITI providing link trainees verification and approval for session बीस इक्कीस बाईस, one year, two year and six month trade. तो देखिए जितने भी बच्चे छूट गए हैं या फिर नहीं कर पाए, उनको नहीं पता चल पाया, तो उनके लिए एक ये लास्ट मौका दिया है DGT ने, ये सेपरेट लिंक जारी किया गया है इसके लिए, और आप लोग वहाँ से इसे अपडेट कर सकते हैं। देखिए डेट भी बताया गया है इसमें, और डेट का आपको खास ध्यान रखना होगा क्योंकि ये इसी के बीच में 4 दिन के लिए ओपन किया गया है वेबसाइट को। 6 तारीख से लेकर के 9 तारीख तक ये ओपन रहेगा और ये 4 दिन का आपके पास समय है। अभी आप अपडेट कर लेते हैं तो ठीक है, नहीं तो आप जानते हैं कि काफ़ी परेशानी होता है जब रिजल्ट हो जाता है, रिजल्ट अपने पास आ जाता है तो आप फिर बोर्ड लेकर के जाते हैं, यहाँ वहाँ दौड़ते हैं, कॉलेज में जाते हैं, एप्लीकेशन देते हैं, कोई सुनता नहीं है क्योंकि आपकी गलती यहाँ पे आपको बता दिया गया है कि आप यहाँ पे अपना इम्प्रूव करवा सकते हैं, आपको अपॉर्चुनिटी मिला है। फिर भी बच्चे नहीं ध्यान देते हैं तो वो भुगतते हैं खुद ही। लेकिन मैं आपको अपडेट दे देना चाहता हूँ इस वजह से कि जो भी छात्र हमारे साथ जुड़े हुए हैं कम से कम उनको ये फेस ना करना पड़े। तो देखिए स्पेशल सीबीटी एग्जामिनेशन के भी बारे में बताया गया है। जो भी स्पेशल सीबीटी एग्ज़ाम आप जानते हैं कि कंडक्ट करवाया जा रहा है इस समय, अभी उसमें भी कुछ बच्चे छूट गए थे, अपना फ़ी नहीं पेड कर पाए थे, तो उनका अभी एडमिट कार्ड नहीं आया। वो बच्चे परेशान थे कि हमारा फर्स्ट फेज़ में आएगा, सेकंड में आएगा, थर्ड में आएगा, लेकिन उनका एडमिट कार्ड ही नहीं आया। जब एडमिट कार्ड नहीं आया तो वो left over में रहने के बाद भी left over का एग्ज़ाम नहीं दे पाए हैं। और DGT ने बताया था कि ये लास्ट एग्ज़ाम है, इसके बाद हम लोग नहीं कंडक्ट करवाने वाले हैं। तो इस वजह से काफ़ी बच्चे परेशान हो गए। आप जानते हैं कि एक ही इशू को कई जगह से उठाया जाता है तो सिस्टम में उसको अपडेट करने के लिए, उसको आगे बढ़ाने के लिए कुछ ना कुछ स्टेप लिया जाता है। तो यहाँ पे बताया गया है कि एक बार फिर से link जारी किया जा रहा है एग्जामिनेशन के लिए। यहाँ पे आपको बताया जा रहा है कि attendance, sessional mark, CBT practical, exam fee आप पे कर सकते हैं और उसके लिए भी डेट बताया गया है। सीबीटी एग्ज़ाम के लिए आपको 18 से 30 मई तक पेड करना होगा, आपका एग्जामिनेशन कंडक्ट करवाया जाएगा और फिर उसके बाद आपको रिजल्ट जारी कर दिया जाएगा। तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट अपडेट है। काफ़ी बच्चे पूछ रहे थे कि supplementary exam कब होगा, तो देखिए 30 तारीख तक तो ये left over कैंडिडेट का ही चलने वाला है। बाकी 30 के बाद ही मैंने बताया था कि एक महीने बाद होगा, तो 30 के बाद ही जो होगा सप्लीमेंट्री कैंडिडेट के लिए अपडेट आएगा। तो आप लोग थोड़ा सा वेट करिए, आप लोगों का भी एग्जामिनेशन हो जाएगा। बाकी ये जो अपडेट मैंने आपको दिया कि आप लोग अपना प्रोफाइल चेंज कर सकते हैं, उसमें कुछ बदलाव करेक्शन करना चाहते हैं तो उसे ज़रूर कर लीजिएगा, क्योंकि आगे जा कर के आपको काफ़ी प्रॉब्लम हो जाएगा यदि आप इन चीज़ों पे ध्यान नहीं देंगे तो। मैंने अपने कॉलेज में देखा सभी बच्चे अपना अपडेट कर लिए हैं, लेकिन जो बच्चे अभी बचे हुए हैं, चाहे वो किसी स्टेट से हों, वो अपना अपडेट कर लें और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें अपने दोस्तों के साथ, अपने कॉलेज ग्रुप के साथ, ताकि कोई भी बच्चा बचा हो तो वो अपना अपडेट कर ले, क्योंकि यदि नहीं करेगा तो भविष्य में उसके लिए काफ़ी मुश्किलें हो सकती हैं। तो बाकी वीडियो में लास्ट तक बने रहने के लिए धन्यवाद। ऐसे ही न्यूज़ अपडेट और एजुकेशनल कंटेंट के लिए हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करके रखें। बेल आइकन को भी प्रेस कर लें नोटिफिकेशन फाइंड आउट करने के लिए। बाकी वीडियो में लास्ट तक बने रहने के लिए धन्यवाद।